हेलो दोस्तों, यह डिक्टेशन अस्सी शब्द प्रति मिनट से है। स्टार्ट। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर चल रही जो बहस राहुल गांधी के भाषण की वजह से चर्चा में आ गई थी, उसका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने भाषण से पटाक्षेप करने की पुरजोर कोशिश की है। वर्षों बाद संसद में ऐसी रोचक स्थिति बनी, जब लोगों ने कान लगाकर सुना है और याद भी रखेंगे। विपक्ष का हमला अगर तीखा था तो सत्ता पक्ष का जवाबी प्रहार भी कुछ कम न था। बहरहाल अडानी संबंधी मामले पर ज़्यादातर दूसरे सत्ताधारी नेताओं ने ही सदन और सदन के बाहर जवाब दे दिया था। इसलिए प्रधानमंत्री ने उस पर जाए बिना विपक्ष और विशेष रूप से कांग्रेस पार्टी को आड़े हाथ लेने की रणनीति को तरजीह दी। राजनीति में अपने अपने नज़रिए से अपनी अपनी व्याख्याएँ होती हैं और राजनीति कभी भी किसी विवाद पर खत्म नहीं होती। जैसे विगत दो दिनों में संसद में देश में हुआ। शायद ही कोई ऐसा बड़ा घोटाला या कांड होगा जिसे इस बीच याद न किया गया हो। साफ हो गया कि जिन मामलों में अदालती फैसले आ गए, उनको भी राजनीति लिए चलती रहेगी। यह समग्र राजनीति के लिए सबक है कि सावधान, आपकी एक गलती या एक कांड आगे दशकों तक याद किया जाएगा। प्रधानमंत्री का जहाँ तक संबंध है, विपक्ष के आरोपों को उन्होंने बहुत गंभीरता से लिया है। उनकी तल्खी को उनकी चुटकियों और उक्तियों में समझा जा सकता है। अपशब्दों और आरोपों से वह आहत थे और उन्होंने यह भी छिपाया नहीं।
उन्होंने अपनी ओर से भी सुनाने में कोई कोर-कसर नहीं छोड़ी। विपक्ष अडानी-अडानी के शोर के साथ विरोध में जुटा रहा। दरअसल हर पार्टी या पक्ष के अपने पसंदीदा दांव या अखाड़े होते हैं। भाजपा का भी अपना अखाड़ा है, जिसे प्रधानमंत्री ने बखूबी नहीं छोड़ा। प्रधानमंत्री ने विपक्ष की ओर इशारा करते हुए कहा कि ये लोग तो अपने और अपने लोगों के लिए जी रहे हैं, लेकिन मोदी देश के पच्चीस करोड़ परिवारों का सदस्य है। मेरे लिए पच्चीस करोड़ परिवार ही सुरक्षा कवच हैं, जिसे आप इन शस्त्रों से कभी भेद नहीं सकते। यह एक तरफ से विपक्ष की ओर इशारा भी है कि हमले की उसकी तैयारी मुकम्मल नहीं है। प्रधानमंत्री के जवाब ने बता दिया कि मजबूत सत्ता पक्ष के सामने बिखरे हुए विपक्ष की मंजिल अभी दूर है। यह सुखद है कि प्रधानमंत्री ने राष्ट्रपति के अभिभाषण पर अपने भाषण के दौरान शायर जिगर मुरादाबादी से कवि दुष्यंत कुमार और काका हाथरसी तक की पंक्तियों को याद किया। समाप्त। धन्यवाद।